नमस्कार, मैं आनंद बोरांग आप सभी को Shi-Yomi से अरुण भूमि पे स्वागत करता हूं। आज हम अ, हमारे टीम अरुण भूमि आ पहुंचे हैं इस मेचुका के डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के ऑफिस। यहाँ पे AdiSU, SP, DDSC and DC के बीच एक बैठक होने वाली है कल की AdiSU द्वारा बंद कॉल को लेकर। तो आइए हम जानते हैं, कुछ देर रुकते हैं उसके उसके विषय में जानने के लिए हम कुछ देर रुकते हैं, उस पहले उसका बैठक का बैठक को समाप्त करने देते हैं एंड then AdiSU और यहाँ की जो District administration है उधर से भी हम ये जानने की कोशिश करते हैं। चलिए, जिसका इंतज़ार था वो ख़त्म हो चुका है। अभी यहाँ के जो Shi-Yomi के District administration यानी पुलिस, एसपी, डीसी और डीडीएससी और आदि स्टूडेंट यूनियन के बीच एक बैठक हुई थी कि कल के बंद कॉल को लेकर। तो सीधा उनसे हम जानते हैं कि बैठक में कौन कौन सा आउटकम आया है। तो चलिए, सबसे पहले प्रेसिडेंट सर आपसे जानना चाहेंगे कि आप किस किस विषय पे अंदर बैठक हुआ है।
तो हम लोग ये था उसका <clears throat> suspension demand किया था। तो हम लोग का फर्स्ट पॉइंट था अरेस्ट एंड सस्पेंशन। तो अरेस्ट तो हो गया कल, तो और ये सस्पेंशन को भी ये डायरेक्ट सर कागज़ दे दिया, माने <clears throat> forty, forty eight hours jail बैठने के बाद डायरेक्ट वो सस्पेंशन माने होगा बोल के कंफर्मेशन के लिए पेपर भी हम लोग को दिया है।
यानी District administration की तरफ से आप लोगों को ये एश्योरेंस दिया गया है कि अ, अ, जो कि Yumken Bagra का सस्पेंशन श्योर है।
श्योर है।
तो अ, अगर उसका सस्पेंशन, उसका अरेस्ट हो चुका है, उसका सस्पेंशन भी अभी कंफर्म हो चुका है, तो जो कल band call आप लोगों ने AdiSU द्वारा band call किया था उसके विषय में अ, उस, उसको लेकर आप क्या करेंगे, या कल उसको आप लोग जारी रहेंगे या फिर called off करेंगे आप लोग?
ये band call को हम लोग called off करेंगे क्योंकि हम लोग का जो डिमांड था वो फुलफिल हो गया।
यानी आप लोगों का आज का जो बैठक ये सिर्फ यही था कि सस्पेंशन, उसका सस्पेंशन को लेकर।
हाँ, यही था।
तो AdiSU, टीम AdiSU को सेटिस्फाइड है जो जो एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा ये एश्योरेंस जो आप लोगों को दिया गया है, इससे इस पे आप लोगों को टीम AdiSU को सेटिस्फाइड है?
सेटिस्फाई।
वेल, <clears throat> AdiSU का रिप्रेजेंटेटिव्स यहाँ में ऑफिस बियरर्स आया था और उनका कुछ डिमांड्स था। उनका कहना था कि आ, ये जो एक्यूज्ड है, अभी रिसेंट जो मणिगांव में केस हुआ है पीडी में, इनफैक्ट कारो में, तो उसका बारे में उनका ये कहना था कि वो जो एक्यूज को अरेस्ट करना है और अगर वो अरेस्ट नहीं होता है तो they will go for मतलब फेज वाइज मैनर में स्ट्राइक्स करता रहेगा, जो शुरू होगा कल से मेचुका में, मतलब 15 नवंबर 2022 से। लेकिन जो एक्यूज्ड है वो तो अब अरेस्ट हो गया है और वो एक्यूज को आज ईटानगर से आलो में जहाँ में पोक्सो का जो ये कोर्ट है वहाँ प्रोड्यूस करेगा। फिर उसका बाद अब क्योंकि वो हिरासत में है तो कानूनी कार्रवाई उसका तो चलता रहेगा और फिर उसका सब्सिक्वेंटली जो उसको सस्पेंशन वो करना है, वो तो कानूनी तौर पे उसका तो अपना होता रहेगा। मतलब मेन बात यह है कि उसका अरेस्ट को लेके था। Now the accused has been arrested और मेरा ख्याल से ये जब हो गया है, मकसद जब पूरा हो गया है, तो कल से जो फेज़ वाइज मैनर में बंद कॉल करने वाला बात था, ये तो नहीं होना चाहिए। मेरा इतना कहना है।
आपका कहना है कि उसका जो AdiSU का डिमांड था, चार्टर ऑफ डिमांड था, वो एक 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 हो गया, फुलफिल हो गया, उसका अरेस्ट को लेकर था, वो तो अरेस्ट हो गया, अभी उसके सस्पेंशन को लेकर बातचीत हुआ है आप लोगों के बीच।
हाँ। हाँ, ठीक है। हाँ, हाँ।
तो यह भी सुनने में आया कि आपने उसके सस्पेंशन को लेकर आपकी तरफ से, आपकी ऑफिस ऑफिशियल तरफ से उसके सस्पेंशन को लेकर कोई एश्योरेंस दे दे रखा है AdiSU को।
हाँ, ये जानने वाला बात है। देखिए, पोक्सो जो है, आप कोई भी जानकार आदमी आपको बता देगा, पोक्सो एक बहुत ही एक एक बहुत ही मजबूत एक एक्ट है। तो ये जो पोक्सो में जो पकड़ा गया है उसका बेल तो इजीली होगा नहीं है। तो ये सोचना है कि फोर्टी एट आवर्स तक तो वो जेल में रहेगा ही है, मतलब पुलिस कस्टडी में रहेगा। और जब forty eight hours police custody में रहता है तो ऑटोमेटिकली मतलब he will be placed under suspension. उसको उस मुकाम तक पहुंचना ही है।
Okay, thank you.